नमस्कार दोस्तों, मैं एयर वेटरन आर के शाक्या आप लोगों का यूट्यूब चैनल NATURE TALES में स्वागत करता हूँ। प्रकृति की अनोखी कहानियों में मैं आज आप लोगों को एक ऐसे पेड़ के बारे में बताने जा रहा हूँ जो देवताओं द्वारा वरदान प्राप्त है। ये एक दैवीय पेड़ है जो सौ से अधिक बीमारियों को ठीक करने में काम आता है। ये एक पौराणिक कथा है जिसके बारे में मैं बाद में बताऊंगा कि किन परिस्थितियों में देवताओं ने इस पेड़ को वरदान दिए थे। तो चलिए मेरे साथ ऐसे ही एक दिव्य पेड़ की खोज में मैं निकला हूँ। यह देखो, दोनों किनारों पर लगे ये पेड़ अनोखा मनोहारी दृश्य प्रस्तुत कर रहे हैं। यह पेड़ मुझे मेरे गांव के पास नहर के किनारे मिला है। इस समय मैं अपने गांव के पास में नहर पर हूँ और इस पेड़ की तलाश में मैं यहाँ तक पहुँचा हूँ जो नहर के किनारे पर खड़ा हुआ है और इस पेड़ का नाम है पलास। इसके अन्य नाम इस प्रकार हैं। इसका वैज्ञानिक एवं वानस्पतिक नाम ब्यूटिया मोनोस्पर्मा है। हिंदी में इसे ढाक, टेसू, पलास, पारस एवं क्षार श्रेष्ठ कहते हैं। संस्कृत में किंशुका, पलाशा, रक्त पुष्पकम, याज्ञिक एवं समिति कहते हैं। इंग्लिश में पैरेट ट्री तथा फ्लेम ऑफ द फॉरेस्ट कहते हैं। गुजराती में इसे खाखरो कहते हैं। कन्नड़ एवं मलयालम में ब्रह्म वृक्षम कहते हैं। झारखंड का ये एक राजकीय पुष्प है। अब मैं बताता हूँ कि ये पेड़ कहाँ-कहाँ मिलता है। ये भारतवर्ष के हर राज्य में पाया जाता है। झारखंड के जंगलों में बहुतायत में मिलता है। अक्सर ये जंगल में नहर के किनारे देखने को मिल जाते हैं। इसकी तीन प्रजातियां होती हैं, जो पेड़ की तरह जैसा कि वीडियो में देख रहे हैं और झाड़ीनुमा, और तीसरा होता है बेल की तरह जो दूसरे पेड़ों पर फैल जाते हैं। पेड़ की लंबाई लगभग सात फीट से 20 से 25 फीट तक हो जाती है। जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये पेड़ लगभग 20 से 25 फीट लंबा होगा। पेड़ पर जब पत्तियां होती हैं तो ये इस तरह से दिखाई देता है। हरे रंग की डंडी में तीन पत्ते होते हैं। बीच का पत्ता बड़ा तथा अगल-बगल के छोटे होते हैं। इसके पत्तों का उपयोग व्यवसाय के रूप में किया जाता है। पत्तों से दोना एवं पत्तल बनाए जाते हैं। राजस्थान में इसके पत्तों से बीड़ी बनाई जाती है। हलवाई अक्सर मिठाई तथा नमकीन खाने को दोना और पत्तल में देते हैं।
इसके पत्तों में एक विशेष प्रकार का रसायन तत्व होता है, जिसके कारण पत्तों पर मक्खी, मच्छर तथा मकड़ी नहीं बैठती है। पत्तों से बने दोना एवं पत्तल में भोजन करने से भोजन स्वादिष्ट एवं पौष्टिक बन जाता है। पाचन क्रिया ठीक होती है, भूख बढ़ती है, बुद्धि तथा स्मरण शक्ति का विकास होता है। पत्तों का काढ़ा बनाकर पीने से पेट के दर्द में फायदा, नेत्रों तथा दिमाग में शक्ति एवं शांति का संचार होता है। सर्दियों में इस पेड़ का पतझड़ हो जाता है और फरवरी के महीने में छोटी छोटी कलियाँ निकलने लगती हैं। इस समय मार्च का महीना है और ये पेड़ इस कदर फूलों से लदा है जो बरबस ही लोगों को अपनी ओर आकृष्ट कर रहा है। शुरू में कलियाँ कत्थई रंग की दिखाई देती हैं जैसे जैसे फूल खिलने लगते हैं, जैसा कि आप लोग इन फूलों को देख रहे हैं, ये सिंदूरी आभा लिए हुए बड़े ही सुंदर एवं मनमोहक लगने लगते हैं। ये देखिए, इस पे पैरट बैठ रहे हैं और पैरट इस पे बैठ के इसकी फलियों से बीज निकाल के बड़े चाव से खाते हैं, इसलिए इसको पैरट ट्री भी कहते हैं। कहते हैं कि पलाश पर तीन तरह के फूल आते हैं, या यूँ कहें कि पलाश की तीन प्रजातियाँ हैं, एक पर कत्थई रंग के तथा दूसरे पर सिंदूरी रंग के एवं तीसरे पर सफ़ेद रंग के फूल आते हैं। सफ़ेद रंग के फूलों वाला पलाश अब दुर्लभ हो गया है, क्योंकि ऐसा कहा जाता है कि सफ़ेद रंग के पलाश से रासायनिक क्रिया द्वारा सोना बनाया जाता है, अतः यह प्रजाति धीरे धीरे जंगल से गायब हो गई है। आइए अब मैं आप लोगों को इसके फूलों के औषधीय गुण एवं उपयोग के बारे में बताता हूँ। वैसे तो औषधीय शास्त्र के अनुसार इस पेड़ के पंचांग, जड़, तना, डंडी, फूल, फल और बीज वृक्ष के प्रत्येक अंग का बड़ा ही महत्व है, जो सौ से अधिक बीमारियों को ठीक करता है। पहले मैं फूलों के उपयोग एवं औषधीय गुणों के बारे में बताता हूँ। आयुर्वेद के जनक चरक तथा सुश्रुत ने अपने ग्रंथों में पलाश की अत्यधिक प्रशंसा की है। पलाश के फूलों को, जिन्हें टेसू के फूल भी कहते हैं, को सुखा करके रख लिया जाता है और ज़रूरत पड़ने पर इनका उपयोग करते हैं। टेसू के फूलों को पानी में भिगोकर रखने पर प्रा, प्राकृतिक रंग बनाए जाते हैं, जिससे होली भी खेलते हैं, कपड़े रंगे जाते हैं। इस पानी से स्नान करने से त्वचा में निखार आता है तथा चर्म रोग ठीक होता है। पुष्पों का पाउडर, चूर्ण दूध एवं मिश्री के साथ लेने से वीर्यवर्धक होता है तथा कामोत्तेजना की वृद्धि होती है। स्त्रियाँ टेसू के फूलों का पाउडर सिंदूर के रूप में प्रयोग करती हैं। ये देखिए, टेसू का फूल सिंदूरी आभा लिए हुए कितना मनमोहक लग रहा है। इसमें ये जो सफ़ेद रंग की डंडी दिखाई दे रही है, ये वास्तव में इस फूल का स्त्री केसर है, जो परागण के बाद धीरे धीरे चपटी फली में परिवर्तित हो जाता है।
इस पेड़ पर लंबी, चौड़ी तथा चपटी फली आती है, जैसा कि आप पेड़ पर लगी फलियाँ देख रहे हैं। इसमें तीन बीज होते हैं। फली पकने पर हल्की हो जाती है, जो हवा में उड़कर इसके बीजों को अन्यत्र ले जाकर के नए पेड़ों को जन्म देती है। इसके बीज हल्के विषैले होते हैं, कृमिनाशक, पेट के कीड़े मारने में काम आते हैं। इनका विष हानिकारक नहीं होता है, जो मनुष्य के शरीर को शक्ति, वीर एवं पुरुषत्व प्रदान करने की इसमें चमत्कारी शक्ति पाई जाती है। बीज को पीसकर नींबू के रस में मिलाकर दाद और चर्म रोगों में लेप लगाने से ठीक होता है। नेत्र रोगों में पलकों पर इसका लेप लगाने से अद्भुत चमत्कारी प्रभाव होता है। अब मैं उस महा औषधि के बारे में बताने जा रहा हूँ जो इस पेड़ से बनती है। पलाश के तने का छिलका काटने पर दूध निकलता है। यह दूध सूख कर गोंद बन जाता है, जिसे कमरकस कहते हैं, जो बाजार में कमरकस के नाम से बिकता है। पुरुषों एवं स्त्रियों के अनेक रोगों में यह गोंद काम आता है। इससे मुख रोग, मूत्र रोग, वीर्य की दुर्बलता, संग्रहणी आदि बीमारी ठीक होती है। प्रसूता स्त्री की कमजोरी दूर करने के लिए लड्डू में कमरकस मिलाकर खिलाया जाता है। मिर्गी के रोग में इसकी जड़ की कुछ मात्रा को लेकर पीसकर रस निकालकर नाक में डालने से मिर्गी का रोग ठीक हो जाता है। दैवीय गुणों से संपन्न होने के कारण इसकी लकड़ी नवग्रह शांति के लिए पूजा में प्रयोग की जाती है। इसके पत्ते, फूल, लकड़ी हवन सामग्री में मिलाई जाती है, जो हवन में जलने के बाद ऐसी रासायनिक गैस बनाती है जिससे घर के विषाणु मर जाते हैं और जाने अनजाने में हम लोग घर के वातावरण का सैनिटाइजेशन कर लेते हैं। अब मैं इस वृक्ष से जुड़ी एक रोचक पौराणिक कथा को सूक्ष्म रूप में सुनाता हूँ। देवी सती के आत्मदाह के बाद भगवान शंकर बैरागी हो गए थे। देवी सती का पुनर्जन्म पार्वती के रूप में हुआ। जब पार्वती शादी के योग्य हो गई तो उन्होंने भगवान शंकर से शादी करने की इच्छा जताई। भगवान शिव के मन में प्रेम और काम भाव नहीं था। इस वजह से भगवान विष्णु और सभी देवताओं ने संसार के कल्याण के लिए कामदेव से सहायता लेने की योजना बनाई। पहले तो कामदेव इस कार्य के लिए तैयार नहीं हुए, क्योंकि उन्हें मालूम था कि भगवान शिव को ध्यान मुद्रा से जगाने का मतलब है मृत्यु निश्चित है। लेकिन संसार की भलाई के लिए यह उन्होंने स्वीकार किया। तब कामदेव ने इसी पलाश वृक्ष में छिप करके अपने फूलों से सुसज्जित बाण को भगवान शिव पर चलाया। कामदेव का बाण शिव को लगा, जिससे उनकी निद्रा भंग हो गई। उन्होंने क्रोध में आकर तीसरा नेत्र खोल दिया।
जिससे कामदेव भस्म हो गए। कामदेव के भस्म होने के साथ पलाश का पेड़ भी आग की लपटों से जलने लगा। कामदेव की भस्म को लगा करके कामदेव की पत्नी रति रोकर विलाप करते हुए शिव से बोली कि आप मुझे भी भस्म कर दो, मैं कामदेव के बिना जीवित नहीं रह सकती हूँ। तब तक सभी देवताओं ने भगवान शिव को बता दिया था कि कामदेव ने ऐसा संसार के कल्याण के लिए किया है। तब भगवान शिव का क्रोध शांत हुआ। उन्होंने रति से कहा कि तुम्हारे पति का अगले जन्म भगवान श्री कृष्ण के पुत्र के रूप में होगा, तुम पुनः उन्हें पति रूप में प्राप्त कर सकोगी। पलाश पेड़ ने भी भगवान शिव से कहा कि मेरा क्या दोष है, मैं जल रहा हूँ। तब भगवान शिव ने कहा, यह तुम्हारी आग की लपटें ही तुम्हारे फूलों का रंग बनेगी तथा इनमें चमत्कारिक औषधि गुण होगा, जिससे तुम्हारा यश बढ़ेगा। बारी बारी से सभी देवताओं ने इस वृक्ष को वरदान दिया कि तुम्हारे अंग प्रत्यंग में औषधीय गुण होगा। इस प्रकार देवताओं से वरदान प्राप्त कर ये पेड़ पवित्र हो गया, इसलिए इसके फूल पत्ते तथा लकड़ी पूजा में काम आते हैं। नवग्रह शांति के लिए पलाश की लकड़ी पूजा में प्रयोग की जाती है। इस प्रकार भगवान शिव और पार्वती की शादी हुई और उनके पुत्र ने तारकासुर का वध किया, जिससे संसार का कल्याण हुआ। जुड़े रहिए इसी तरह की रोचक कहानियों को जानने के लिए NATURE TALES के साथ। तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें। जय हिंद, जय भारत।